जितने भी पतले लोग हैं, जितने भी स्किनी लोग हैं, वो बहुत ज़्यादा परेशान रहते हैं। वो सोचते हैं कि हमारा वजन नहीं बढ़ रहा है और वो Mass Gainer के डब्बे खाना स्टार्ट कर देते हैं, पर उनको पता नहीं होता है कि Mass Gainer लेना सही है या नहीं है। तो इस वीडियो के अंदर मैं आपको बताने वाला हूँ कि Mass Gainer लेना पतले लोगों के लिए क्या सही रहेगा और क्या वो एक्सरसाइज कर सकते हैं, वर्कआउट कर सकते हैं। बहुत सारे पतले लोग सोचते हैं कि मैं ऑलरेडी इतना पतला हूँ, ऑलरेडी इतना स्किनी हूँ, क्या मुझे वर्कआउट करना चाहिए या नहीं करना चाहिए। अगर आप Mass Gainer यूज़ कर रहे हैं या यूज़ करना चाहते हैं तो कौन सी बेस्ट ब्रांड आपके लिए रहेंगी, तो मैं आपके लिए Top 5 ब्रांड भी बताऊँगा और Mass Gainer लेना सही रहेगा या नहीं रहेगा, या फिर हम Whey Protein की तरफ ही जाएँ, या फिर दोनों में से कोई भी चीज़ यूज़ ना करें, सिर्फ घर की बनी हुई डाइट लेना चाहिए। तो सारे क्वेश्चंस के मैं आपको आंसर करने वाला हूं और आपके सारे डाउट क्लियर हो जाएंगे। वजन कैसे बढ़ता है, टॉप ब्रांड कौन सी है, Whey Protein लें, Mass Gainer लें, अगर Mass Gainer ले रहे हैं या Whey Protein ले रहे हैं तो कौन सी बेस्ट ब्रांड है, एक्सरसाइज करनी चाहिए, वर्कआउट करना चाहिए या नहीं करना चाहिए स्किनी लोगों के लिए, पतले लोगों के लिए। तो चैनल पर नए हो तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें और वीडियो पर फटाफट से एक लाइक जरूर से जरूर कर दीजिए। तो चलिए बिना टाइम वेस्ट के वीडियो को स्टार्ट करते हैं। दोस्तों अगर हम बात करें वेट गेन की, वजन बढ़ाने की, तो आपको अच्छे से पता होगा कि वजन बढ़ाने के लिए हमें ज़्यादा कैलोरीज खाना पड़ती हैं। पर जब पतले लोगों की बात आती है कि वो उतनी ज़्यादा कैलोरीज नहीं खा पाते हैं, जिससे उनका वजन नहीं बढ़ पाता है, जिससे उनका मसल मास गेन नहीं हो पाता है। अब वो सोचते हैं कि हम Mass Gainer लें या नहीं लें। तो Mass Gainer लेना कोई गलत बात नहीं है, बहुत सारे लोग Mass Gainer लेते हैं और बहुत ज़्यादा बेनिफिट लेते हैं। अगर हम बात करें Mass Gainer की तो उसके अंदर प्रोटीन पाया जाता है, अच्छी क्वांटिटी में कार्बोहाइड्रेट्स होते हैं, काफ़ी अच्छी कैलोरीज उसके अंदर मिल जाती हैं जो कि आपका वजन बढ़ाने में हेल्प करती हैं। कैलोरीज सरप्लस में आपको बहुत ज़्यादा मदद करने वाली हैं। तो अगर आपकी भूख बहुत कम लगती है, आपसे ज़्यादा खाना नहीं खाया जाता है, अगर आपको भूख भी नहीं लग रही है, ज़्यादा खाना भी नहीं खाया जाता है, तो आप कैलोरी सरप्लस में किस तरीके से रह पाओगे? तो आप Mass Gainer की तरफ जा सकते हैं बिना किसी दिक्कत के, बिना किसी परेशानी के। अगर आप Mass Gainer ऐड करोगे अपनी डाइट के अंदर तो वो आपको कैलोरीज भी भरपूर देगा और आपकी प्रोटीन की कमी को भी पूरा करेगा और आपका वजन बढ़ाने में काफ़ी हेल्प करेगा। तो ये चीज़ हो गई कि जिसको भूख नहीं लगती है, उनसे ज़्यादा खाना नहीं खाया जाता है, तो वो इंसान Mass Gainer ऐड कर सकता है। जिस इंसान को भूख लगती है पर फिर भी वो पतला है, फिर भी वो स्किनी है, तो वो Whey Protein ले सकता है बिना किसी दिक्कत के, बिना किसी परेशानी के। या फिर वो इंसान क्या कर सकता है, Mass Gainer शेक ऐड कर सकता है, जैसे banana, peanut butter, oats, honey, milk और एक स्कूप प्रोटीन का डाल के जो शेक बनाते हैं तो उस शेक को भी ऐड कर सकते हैं, जिससे आप कैलोरीज को पूरा कर पाओगे। उस शेक के अंदर ही आपको 800 से 1000 कैलोरीज मिल जाएंगी और आप कैलोरीज को हिट कर पाओगे, सरप्लस में रह पाओगे। अब लोग ये कहते हैं कि मैं तो बहुत खाता हूँ, मैं तो बहुत रोटी खाता हूँ, चावल खाता हूँ, Oats खाता हूँ, चिकन भी खाता हूँ, मैं अंडे भी खाता हूँ, पनीर खाता हूँ, सोया चंक्स खाता हूँ, फिर फिर भी मेरा वजन नहीं बढ़ता है। पर मैं आपको बता, आप अपने आप से एक सवाल पूछिए, क्या आपने कभी कैलोरीज को ट्रैक किया है कि मैं जो भी चीज़ कंज्यूम कर रहा हूँ क्या मैं कैलोरी सरप्लस में खा पा रहा हूँ? नहीं ना, आपने कैलोरीज को कभी भी ट्रैक नहीं किया है। तो आपको कोशिश करना है कि कैलोरीज को ट्रैक करें। ऐसा आपको काफ़ी लंबे टाइम तक करना है। जितनी भी रोटी खा रहे हैं, ब्रेड खा रहे हैं, चावल खा रहे हैं, पनीर खा रहे हैं, या फिर चिकन खा रहे हैं, या फिर अंडे खा रहे हैं, जो भी चीज़ खा रहे हैं, उसको आपको हेल्थीफाई मी एक एप्लीकेशन आता है, वहाँ पर जाके सारी चीज़ें डालेंगे तो आपको कैलोरीज पता लग जाएंगी। तो इस तरीके से आप कैलोरीज सरप्लस में रहेंगे, तभी आपको वजन बढ़ पाएगा। लोगों को पता नहीं होता कि मैं ज़्यादा खाना खा रहा हूँ, पर ज़्यादा तो खाना खा रहे हैं। पतले लोगों का मेटाबॉलिज्म बॉडी का बहुत फास्ट होता है और जिस इंसान का बॉडी का मेटाबॉलिज्म फास्ट होता है तो उसको ज़्यादा कैलोरीज की ज़रूरत पड़ती है, तभी उनका वजन बढ़ पाएगा। तो आपको करीब 500 कैलोरीज बढ़ाकर खाना होती है।
अगर आपकी मेंटेनेंस कैलोरीज गूगल पर जाते हैं, आप कैलोरीज कैलकुलेटर डालते हैं वहाँ पर, तो वहाँ पर अगर आपकी वेट, लाइफस्टाइल, आपकी हाइट, आपका वर्कआउट किस तरीके से रहता है, वहाँ पर आपकी मेंटेनेंस कैलोरी 2000 आती हैं या फिर 2500 आती हैं, तो उससे आपको 500 कैलोरीज बढ़ाकर खाना पड़ती है, तभी आपका वजन बढ़ता है। अब बात करते हैं दूसरे सवाल के बारे में, पतले लोगों को वर्कआउट करना चाहिए या नहीं करना चाहिए। पतले लोगों को बिना दिक्कत के, बिना किसी परेशानी के वर्कआउट ज़रूर करना चाहिए, क्योंकि जब हम वर्कआउट करते हैं, एक्सरसाइज करते हैं, तो हमारी भूख खुलती है, हम ज़्यादा मेहनत कर रहे होते हैं और हमारे दिमाग में ये भी आता है कि मैं एक्सरसाइज कर रहा हूँ, वर्कआउट कर रहा हूँ, तो मैं अच्छी डाइट फॉलो करूँ और अच्छा लाइफ फॉलो करूँ, तभी मेरी बॉडी में चेंजेस देखने के लिए मिलेंगे, तभी मेरी बॉडी की ट्रांसफॉर्मेशन हो पाएगी। तो आपको वर्कआउट ज़रूर करना है। और जब हम वर्कआउट करते हैं तो वर्कआउट के दौरान हमारी मसल्स टूटती हैं, ब्रेकडाउन होती हैं। जब हम घर पे जाते हैं, अच्छी डाइट लेते हैं, अच्छा फूड खाते हैं, तभी हमारी मसल्स रिपेयर होती हैं और मसल्स का साइज़ बड़ा होने लगता है। तो इस तरीके से मसल गेन होती है। तो आपको वर्कआउट तो ज़रूर से ज़रूर करना चाहिए। पतले लोग जो हैं वो करीब 45 मिनट्स, एक घंटे तक वर्कआउट कर सकते हैं और करीब पाँच दिन तक वर्कआउट कर सकते हैं बिना किसी दिक्कत के, बिना किसी परेशानी के। तो वर्कआउट ज़रूर करें। अगर आप ये सोच रहे हैं कि मैं पतला हूँ, मैं वर्कआउट करूँगा तो मुझे दिक्कत हो जाएगी, आपके साथ ऐसा नहीं होने वाला है, आपको उल्टा बेनिफिट ही मिलेगा वर्कआउट करने से। अब बात करते हैं टॉप ब्रांड्स कौन सी यूज़ कर सकते हैं अगर आप Mass Gainer यूज़ करना चाह रहे हैं। Top 5 ब्रांड्स मैं आपको बताने वाला हूं, उनमें से कोई सा भी ब्रांड आप यूज़ कर सकते हैं। अपने बजट के अकॉर्डिंग देख लीजिए कौन सा आपके लिए बेस्ट रहेगा। वैसे पांचों ब्रांड ही अच्छे हैं जो आपको बताने वाला हूँ। नंबर वन, मसल ब्लेज का डबल एक्सल गेनर यूज़ कर सकते हैं। ये भी काफ़ी अच्छा प्रोडक्ट है, काफ़ी अच्छी ब्रांड है, आपको अच्छे से पता होगा, काफ़ी अच्छे रिव्यूज़ भी हैं इसके। नंबर टू, मसल ब्लेज का गोल्ड गेनर भी यूज़ कर सकते हैं। इसके भी काफ़ी अच्छे रिजल्ट देखे गए हैं। लोगों का काफ़ी अच्छा वजन बढ़ा है, उनकी स्ट्रेंथ गेन हुई है, उनका मसल मास बढ़ा है, उनका वेट गेन भी हुआ है। नंबर थ्री, आप एब्सोल्यूट का गेनर यूज़ कर सकते हैं, वो भी काफ़ी अच्छा प्रोडक्ट है, इसकी भी काफ़ी ज़्यादा डिमांड रहती है मार्केट में, तो एब्सोल्यूट का गेनर यूज़ कर सकते हैं। नंबर फोर, आप नाइट्रो ट्रैक का गेनर यूज़ कर सकते हैं, वो भी काफ़ी अच्छा प्रोडक्ट है और इसके थोड़े प्राइस थोड़े हाई पड़ेंगे आपको, पर ये बहुत ही बेस्ट प्रोडक्ट रहेगा आपकी बॉडी के लिए। अगर आप इसको यूज़ करते हो तो इसके अंदर भी काफ़ी अच्छी क्वांटिटी में कैलोरीज मिलती हैं, कार्बोहाइड्रेट्स मिलते हैं, प्रोटीन मिलता है, फैट भी आपको थोड़ा बहुत मिल जाता है, जो कि आपका वजन बढ़ाने में काफ़ी मदद करने वाला है। बात करते हैं अगले प्रोडक्ट के बारे में, वो है GNC का गेनर यूज़ कर सकते हो। ये भी काफ़ी अच्छा और तगड़ा प्रोडक्ट है, इसके भी काफ़ी बेहतरीन रिजल्ट देखे गए हैं और काफ़ी अच्छे रिव्यूज़ भी इसके हैं। तो ये पांच ऐसी ब्रांड हैं, इनमें से जो आपको बेहतर लगता है वो आप अपने बजट के अकॉर्डिंग चूज़ कर लीजिए। काफ़ी अच्छे रिजल्ट देखे गए हैं। मेक श्योर आपकी डाइट एंड वर्कआउट अच्छा होना चाहिए। सिर्फ गेनर खाने से कुछ भी नहीं होगा, कोई भी बेनिफिट नहीं होगा। आपको अच्छे से पता होगा कि सिर्फ जो गेनर होता है वो कोई जादू नहीं कर देगा आपकी बॉडी पर कि आपने खाया और रातों रात आपकी वजन बढ़ गया, आपकी बॉडी बन गई। चाहे आप एक लड़के हो, लड़की हो या किसी भी एज ग्रुप से बिलोंग करते हो, तो आपको अपना डाइट एंड वर्कआउट अच्छी रखना है और स्लीप क्वालिटी मतलब सात से आठ घंटे तक सोना है, स्ट्रेस बिल्कुल भी नहीं लेना है। और ये चीज़ें करीब लगातार तीन चार महीने तक फॉलो करेंगे तभी आपको विजिबल रिजल्ट दिखाई पड़ेंगे। अगर आपको सारी बातें समझ में आ गई हो, सारे क्वेश्चन के आंसर आपको मिल गए हों, तो ये वीडियो पर ज़रूर से ज़रूर लाइक करें और ये वीडियो को ज़रूर शेयर कर दीजिए अपने दो दोस्तों के साथ में। अगर आपको कोई सवाल हो, कोई क्वेश्चन हो तो इंस्टाग्राम पर हमें भेज सकते हैं, Skyking Health नाम से हमारा यूज़र नेम है। लाइक करें, शेयर करें एंड सब्सक्राइब करें।